पिछले वीडियो में हमने बात की थी कन्या लगन में जब भी तीसरे भाव में आपका कोई भी ग्रह अगर सूर्य के द्वारा अस्त हो रहा हो तो उसका कैसा प्रभाव आपको दिखाई दे सकता है। इस वीडियो में अभी हम बात करेंगे सूर्य अगर आपका इस प्रकार से चौथे भाव में स्थित हो या फिर तीसरे भाव में स्थित हो या फिर आपके पांचवें भाव में स्थित हो, तो कोई भी ग्रह अगर आपका चतुर्थ हाउस में अस्त हो रहा है सूर्य के द्वारा तो उसका कैसा असर आप देख पाएंगे अपनी लाइफ में। देखिए, सूर्य यहाँ पर आपके चार्ट में हो सकता है चतुर्थ हाउस में स्थित हो या तीसरे में या यहाँ पे पंचम में, लेकिन सूर्य यहाँ पर बारहवें घर के स्वामी होके आ रहे हैं और हमने यहाँ सूर्य को चतुर्थ हाउस में लिया। चतुर्थ हाउस में सूर्य अपने मित्र यानी बृहस्पति के घर में होंगे तो सूर्य यहाँ पर बहुत अच्छा फील करेंगे और सूर्य यहाँ पर आपको आपके कैरियर में, आपके प्रोफेशन में ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। अब यहाँ पे हम प्रत्येक इनमें से ग्रहों को लेंगे और इनका अस्त का प्रभाव हम देखेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे शनि के बारे में। शनि अगर यहाँ पर स्थित हैं आपके चतुर्थ हाउस में और अगर वो सूर्य के द्वारा अस्त हैं तो ऐसे में इस बात की बहुत ज़्यादा संभावना बन जाती है आपके लिए कि आपको डोमेस्टिक मामलों में ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। हालांकि सूर्य द्वारा अस्त होने की वजह से शनि यहाँ पर उतना अच्छा फील नहीं कर सकेंगे और सूर्य की प्रबलता रहेगी तो आपको अपना घर छोड़ना पड़ सकता है। आपको आपके प्रोफेशन की वजह से या आपके किसी भी ऐसे काम की वजह से, किसी भी बिजनेस पर्पज़ से आपको अपना घर से दूर रहना पड़ सकता है या घर छोड़ना पड़ सकता है, इवन आपको विदेश में रहना पड़ सकता है। फिर शनि यहाँ पर न्यूट्रल होते हैं वैसे अगर धनु राशि में देखा जाए तो, और बृहस्पति के साथ भी इनके काफ़ी अच्छे संबंध हैं अगर हम देखें तो संबंधों के हिसाब से। तो यहाँ पे देखा जाए तो शनि का जो इम्पैक्ट है, अब आपको ये देखना पड़ेगा कि सूर्य कितना ज़्यादा क्लोज है शनि के। जितना ज़्यादा सूर्य क्लोज होगा और सूर्य जितना ज़्यादा बली होगा डिग्री वाइज, उतना ही ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ पर सूर्य का रहने वाला है। तो अब शनि आपके चार्ट में पाँचवें और छठे घर के स्वामी बनते हैं। अब आपको इन भावों से संबंधित रिजल्ट प्राप्त करना काफ़ी आसान हो जाएगा। इन भावों से संबंधित आप अगर कोई भी कार्य करेंगे तो उसमें आपकी सफलता सुनिश्चित हो जाएगी। तो फिर आपकी संतान का योगदान आपके घर परिवार के कार्यों में या आपके करियर में बहुत इम्पोर्टेंट हो सकता है। इसके साथ साथ आप अपने करियर को लेकर बहुत ज़्यादा सेटिस्फेक्शन हासिल कर सकते हैं या अपने डोमेस्टिक मामलों को लेकर, घर परिवार के मामलों को लेकर आप ज़्यादा से ज़्यादा सक्रिय नज़र आएंगे इस वजह से। इसके साथ ही आपकी डिसीज़न मेकिंग समय पर होगी, बहुत अच्छे से आप डिसीज़न ले सकेंगे। अब शनि क्योंकि छठे घर के भी स्वामी, छठे घर के स्वामी होने की वजह से ऐसा हो सकता है कि आपके यंग एज में थोड़ा आपको परेशानियों का सामना करना पड़े घर परिवार के लिए या अपने प्रोफेशन के लिए, लेकिन धीरे धीरे आप काफ़ी ज़्यादा मैच्योर होते चले जाएंगे और आप अपनी पूरी एबिलिटी का इस्तेमाल करते चले जाएंगे।
यहाँ सूर्य के द्वारा शनि अस्त हैं तो निश्चित रूप से आप अपने शत्रुओं को अच्छे से पराजित कर सकेंगे और आपके शत्रु आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकेंगे। तो ये स्थिति हमें देखने को मिलेगी शनि के अस्त होने पर। अब हम लेते हैं यहाँ बुध को। अगर यहाँ बुध अस्त हो रहे हैं सूर्य के द्वारा तो देखिए बुध के अस्त होने से यहाँ पर बुध की क्वालिटीज़ में वृद्धि होगी हमेशा। बुध आपके लग्नेश और टेंथ हाउस के स्वामी बनते हैं। ऐसे में इस बात की बहुत ही ज़्यादा संभावना बनती है कि आप अपने माता या पिता के प्रोफेशन को फॉलो कर रहे हैं। इसके साथ साथ क्योंकि सूर्य यहाँ बहुत अच्छी स्थिति में है और यहाँ बुध जो होंगे अपने से जस्ट ऑपोजिट होंगे, अपने जो भाव है इनका दसवां भाव और लगन से वो चतुर्थ में होंगे। तो बुध यहाँ पर कितना ज़्यादा क्लोज है सूर्य से। अगर सूर्य से बुध बहुत ज़्यादा क्लोज है तो ये समझ लीजिए कि आपको आपके प्रोफेशन में बहुत जल्दी सफलता मिल सकती है। आप अपने प्रोफेशन की वजह से काफ़ी ज़्यादा नेम फेम और बहुत सारे अचीवमेंट्स अपने करियर में प्राप्त कर सकेंगे। बुध अगर अस्त हो रहे हैं तो वास्तव में आपको खुद को पॉपुलैरिटी मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी, आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा रहेगा, आप एक बहुत अच्छे वक्ता होंगे, आपका जो कैरेक्टर होगा या जो आपकी पर्सनैलिटी होगी वो बहुत ही ज़्यादा करिश्माई हो सकती है। आप दूसरों पर अपनी बातों का प्रभाव या अपने जो भी आप शब्द बोलेंगे उनका प्रभाव ज़्यादा छोड़ पाएंगे। तो इससे आपके प्रोफेशन में सफल होने की संभावना बहुत अधिक बन जाती है। आप कोई टीचिंग या फाइनेंस से रिलेटेड प्रोफेशन में जा सकते हैं। हालांकि आपको डिस्पोजिटर को भी देखना ज़रूरी है, डिस्पोजिटर जो कि बृहस्पति बनते हैं इस केस में। तो बृहस्पति कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं उसको भी आपको चेक कर लेना अपने चार्ट में। अब देखिए क्योंकि इन दोनों की ही दृष्टि आपके दसम भाव पर पड़ेगी और यहाँ बुध आपके लग्नेश और टेंथ दोनों ही भावों के स्वामी यानी लगन के भी स्वामी हैं और टेंथ हाउस के भी स्वामी हैं। तो इस केस में आपको नेम फेम या बहुत ज़्यादा लाइफ में अचीवमेंट मिलने की संभावना बन जाती है। इसके साथ साथ आपका जो ओरा होगा काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव होगा, तो दूसरे लोग आपसे बहुत जल्दी अट्रैक्ट होंगे, आप में काबिलियत भी बहुत ज़्यादा होगी। इसके साथ साथ आप में मल्टीटास्किंग एबिलिटी होगी, क्योंकि बुध जो होंगे यहाँ भी डुअल साइन में ही होंगे और हो सकता है सूर्य आपके फोर्थ हाउस में होकर ही बुध को अस्त कर रहे हों, तो इससे आप में डुअलिटी और बढ़ेगी और आप काफ़ी ज़्यादा काम कर सकेंगे, बहुत ज़्यादा मेहनत कर सकेंगे। इस वजह से आपका मेंटल लेवल बहुत स्ट्रांग होगा, आपका जो डिसीजन मेकिंग है बहुत अच्छा होगा, मैनेजमेंट का स्किल आपका बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। उसके बाद हम यहाँ लेते हैं मंगल को। मंगल अगर यहाँ पर सूर्य के द्वारा अस्त हो रहे हैं तो मंगल तीसरे घर के और आठवें घर के स्वामी बनते हैं। अब तीसरे और आठवें घर के स्वामी होकर अगर मंगल यहाँ आ रहे हैं तो आपको आपके परिवार से बहुत ज़्यादा मदद मिल सकती है पारिवारिक मामलों में, धन संपत्ति के मामलों में। इसके साथ साथ क्योंकि मंगल तीसरे भाव के स्वामी, तीसरे भाव के स्वामी होने की वजह से आप अपना खुद का एफर्ट बहुत ज़्यादा लगाएंगे घर परिवार के कार्यों में और आप अपने मानसिक सुख शांति हासिल करने का भी पूरा पूरा प्रयास करेंगे। यहाँ पर थोड़ा सा आपका मैरिड लाइफ डिस्टर्ब होने का डर जरूर रहेगा अगर बृहस्पति अच्छी स्थिति में नहीं है और अगर सातवें भाव में कोई क्रूर ग्रह बैठा है तो।
क्योंकि मंगल यहाँ पर ज़्यादा पावरफुल हो जाएंगे, क्योंकि मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको प्रत्येक अस्त ग्रह का प्रभाव बताया कि सूर्य से अगर कोई भी ग्रह अस्त होता है तो वो कैसा कैसा इम्पैक्ट दे सकता है। तो यहाँ पे देखिए अगर मंगल अस्त हो जाते हैं तो इस केस में क्योंकि सूर्य और मंगल दोनों ही फायरी प्लेनेट हैं, अगर सूर्य बहुत ज़्यादा मंगल के क्लोज होंगे तो निश्चित रूप से यहाँ पर मंगल की जो क्वालिटीज़ हैं आपको काफ़ी बढ़ती हुई देखने को मिलेंगी। इससे आपको लाइफ में अचीवमेंट बहुत जल्दी हासिल होंगे, लेकिन आप में धैर्य की बहुत ज़्यादा कमी रहेगी। आप अपने बॉस के साथ अच्छे संबंधों को नहीं देख सकेंगे। कभी-कभी अपने घर परिवार या अपने प्रोफेशन से रिलेटेड आपकी काफ़ी सारी यात्राएं भी होती रहेंगी और आप काफ़ी एक्टिव होंगे, माइंड से भी काफ़ी एक्टिव होंगे और बॉडी से भी काफ़ी एक्टिव होंगे। इसके साथ साथ आप में बहुत ज़्यादा डेडिकेशन होगा किसी भी काम को करने को लेकर, लेकिन यहाँ जो आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत आएगी वो अपनी एनर्जी के बैलेंस को लेकर आएगी। आप अपने इमोशंस को बैलेंस नहीं कर सकेंगे, अपनी एनर्जी को भी बैलेंस नहीं कर सकेंगे कभी-कभी। इसके साथ साथ कैरियर में आप बहुत ज़्यादा आगे जा सकते हैं, क्योंकि फिर सूर्य और मंगल का जो दृष्टि रहेगा आपके दसम भाव पर रहेगा। ऐसे में कैरियर में सबसे ज़्यादा अचीवमेंट प्राप्त होने के चांसेस हैं आपके लिए। उसके बाद हम यहाँ लेते हैं बृहस्पति को। देखिए बृहस्पति यहाँ पर अगर अस्त हैं सूर्य के द्वारा तो पहली बात तो बृहस्पति अपने मूल त्रिकोण साइन में होंगे। इसके साथ साथ बृहस्पति आपके सातवें भाव को भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अब इसका मतलब है कि आपकी जो फैमिली होगी उसके द्वारा आपके जीवन साथी को काफ़ी सपोर्ट किया जाएगा। बृहस्पति चतुर्थ हाउस में अगर अस्त हैं तो निश्चित रूप से ये बृहस्पति आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ विकसित करेगा, विवेक आप में विकसित करेगा और जो कुछ आपने सीखा है, जो कुछ आपने लर्न किया है, उसकी वजह से ज़्यादा से ज़्यादा आप में कॉन्फिडेंस डेवलप करेगा। अब बृहस्पति भी क्योंकि ड्यूअल साइन में है और अपने ही घर में है तो यहाँ पर बृहस्पति और ज़्यादा चमक सकेगा, यानी बृहस्पति की जो क्वालिटीज़ हैं वो सूर्य के द्वारा इन्हेंस होंगी। ऐसे में आप बहुत ज़्यादा विवेकशील व्यक्ति, बहुत ज़्यादा अच्छे व्यक्ति नज़र आ सकते हैं। ज्ञान के मामले में आपकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट हो सकती है, आप एक बहुत अच्छे विद्वान हो सकते हैं। सूर्य के द्वारा बृहस्पति के अस्त होने की वजह से आप कोई टीचिंग या आप फाइनेंस के फील्ड में जा सकते हैं, या फिर आप कोई ऐसे प्रोफेशन में जा सकते हैं जहाँ पर जैसे आध्यात्मिक कार्य होते हैं, या आप कोई बहुत अच्छे वक्ता या बहुत अच्छे कोई आध्यात्मिक गुरु हो सकते हैं। बृहस्पति का यहाँ अस्त होना ये दिखाता है कि आप अपने प्रोफेशन में बहुत ज़्यादा अच्छा करेंगे, आपको काफ़ी नेम फेम हासिल होगा और इवन अपने प्रोफेशन से रिलेटेड कार्यों में आप दूर भी जा सकते हैं, घर से घर से दूर जाने पर भी आपको अच्छी सक्सेस मिल सकती है। अब क्योंकि बृहस्पति अस्त हो रहे हैं तो निश्चित रूप से आपके पार्टनर का रोल आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा इस केस में। तो बृहस्पति यहाँ पर और ज़्यादा चमकेंगे, तो बृहस्पति से रिलेटेड गुणों की प्रधानता आपके अंदर होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। इसके साथ साथ आपका जो जीवन साथी होगा थोड़ा डोमिनेटिंग अवश्य होगा, लेकिन आपसे ज़्यादा बुद्धिमान और विवेकशील होगा।
इसके साथ साथ आपको हो सकता है बहुत बार अपने जीवन साथी की गाइडेंस या उनकी कोई सलाह लेनी पड़ सकती है अपने प्रोफेशन या अपने घर परिवार के कार्यों में। इसके साथ साथ आपका जो जीवन साथी होगा उसका रोल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा आपके घरेलू कार्यों में। इसके बाद हम लेते हैं यहाँ शुक्र को। शुक्र अगर सूर्य के द्वारा अस्त हो रहे हैं तो शुक्र बनते हैं आपके दूसरे भाव के स्वामी और नौवें भाव के स्वामी। ऐसे में घर गृहस्थी का अच्छा सुख आप भोगेंगे। लेकिन देखिए यहाँ धनु राशि है, धनु राशि में अगर शुक्र यहाँ स्थित है और सूर्य से अगर अस्त है तो ऐसे में आध्यात्मिक प्रवृत्ति विकसित होने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहेंगे। शुक्र अगर अस्त है तो निश्चित रूप से थोड़ा रिलेशनशिप में आपको प्रॉब्लम होगा जीवन साथी के साथ और आप काफ़ी बार असंतुष्टि महसूस करेंगे अपने जीवन साथी के साथ। इसके साथ साथ धन संपत्ति के मामले में आपको बहुत ज़्यादा अच्छी सफलता मिल सकती है। आपको जीवन साथी की मदद से भी धन संपत्ति में काफ़ी लाभ मिल सकता है। तो शुक्र के अस्त होने पर यह स्थिति रहेगी। अब सूर्य और शुक्र क्योंकि दोनों की ही दृष्टि यहाँ पड़ेगी आपके दसम भाव पर, दसम भाव पर पड़ेगी तो ये कुछ ना कुछ क्रिएटिव वर्क करने के लिए या किसी भी प्रकार का सिंगिंग या डांस या कोई भी इस प्रकार का एक्ट करने के लिए बहुत अच्छी स्थिति बनेगी आप लोगों के लिए। इसके साथ साथ आपकी पॉपुलैरिटी में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगी। आप बहुत सारे ऐसे कार्य कर सकेंगे जो काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिविटी से जुड़े हैं या जहाँ पर बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी की आवश्यकता पड़ती है हमें किसी भी काम को करने को लेकर। अब हम लेते हैं यहाँ चंद्रमा को। अगर चंद्रमा सूर्य के द्वारा अस्त हो रहे हैं और अगर चतुर्थ हाउस में चंद्रमा स्थित हैं तो अपने मित्र बृहस्पति के घर में ये स्थित होंगे। इसलिए बृहस्पति की कैसी स्थिति है आपके चार्ट में ये देखना आपको काफ़ी अहम रहेगा। और बृहस्पति अगर अच्छी स्थिति में है तो ऐसा जो चंद्रमा होगा वास्तव में आपके लिए बहुत सारा जीवन में अचीवमेंट लेकर आएगा। देखिए चंद्रमा अगर सूर्य से अस्त हो जाते हैं तो ऐसे में आपकी इच्छा शक्ति बहुत ज़्यादा दृढ़ हो सकती है, आपका आत्मविश्वास बहुत ज़्यादा दृढ़ हो सकता है, फिर आपके परिवार की रेपुटेशन बढ़ेगी आपकी वजह से भी और आपके माता-पिता की वजह से भी। इसके साथ-साथ आपको आपके घरेलू जीवन के जो कार्य हैं उनमें काफ़ी आसानी रहेगी, परिवार के सदस्यों से सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। इसके साथ साथ चंद्रमा क्योंकि ग्यारहवें घर के स्वामी बनते हैं, ग्यारहवें घर के स्वामी होकर अब वो अगर सूर्य के द्वारा अस्त हो रहे हैं तो निश्चित रूप से आपका जीवन काफ़ी ज़्यादा सुखी और समृद्ध रहेगा। आपकी फैमिली की एक अलग पहचान हो सकती है। आपका जो पीछे का जो बैकग्राउंड रहा है फैमिली का, उसमें आपके माता-पिता की भूमिका बहुत अहम रही होगी। इसके साथ साथ आपका माता-पिता से बहुत अहम लगाव रहेगा लाइफ में और उनका सपोर्ट आपके करियर में आपको रहेगा। तो चंद्रमा का अस्त होना भी हम यहाँ काफ़ी अच्छा मानेंगे धन संपत्ति के दृष्टिकोण से भी। इसके साथ साथ माता-पिता से आपको हमेशा सहयोग मिलता रहेगा और धन संपत्ति की जो उम्मीद है आपको ज़्यादा से ज़्यादा इस केस में रखनी चाहिए। अब देखिए चंद्रमा अगर सूर्य के द्वारा अस्त है तो यहाँ पर चंद्रमा भी क्रिएटिविटी को बढ़ाने वाले होते हैं, इमेजिनेशन को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने वाले होते हैं। ऐसे में आपको अपने विचार व्यक्त करने या आप एक अच्छे कवि, एक अच्छे राइटर बन सकते हैं, ऐसे मामलों में आपको ज़्यादा से ज़्यादा सफलता मिल सकती है। तो चंद्रमा का अस्त होना भी लगभग आपके फेवर में काम करेगा बहुत बार।
तो ये कुछ प्रभाव रह सकते हैं जब भी ये सभी ग्रह आपके सूर्य के द्वारा अस्त हों और चतुर्थ हाउस में स्थित हों।